दिसंबर का मंथ है, आप देख रहे हैं मेरे यहाँ dianthus की बहुत अच्छी flowering हुई है और मैंने इसकी कैसे इसकी सीडलिंग की है और वो कैसे मैंने इसकी सॉइल तैयार की और इस केयर और प्रिपरेशन के बारे में ये सारी बातें मैं अप टू डेट आपको देती रहूँगी। अक्टूबर का लास्ट डेट है, यानी थर्टी अक्टूबर है। आज हम dianthus की और मैं कई और भी अपने फ्लावर्स की जो मेरे पास सीड्स पिछले साल के हैं उनको इकट्ठा किया हुआ मैंने, उनकी सीडलिंग करूँगी, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इसमें क्या लेना है, हमने सॉइल, ओनली गार्डन सॉइल मैंने ली है और इसको मैं ऐसे बेड बना के और इन पे सीड कर सीडलिंग करूँगी। मैं पोट में भी बन, बनाऊँगी ताकि मैं इनको आ, सर्दी में अच्छी तरह से अपने प्लांट उसमें पोट में ग्रो कर सकूँ काफ़ी ज़्यादा मात्रा में। तो इसमें हमने ओनली गार्डन सॉइल ली है। उसके बाद ये जो सर्दी के प्लांट होते हैं वो हाई फीडर प्लांट होते हैं, उनको फिर हम कैसी फीड देंगे, fertiliser देंगे और कैसा उन पे पेस्टिसाइड यूज़ करेंगे, वो सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और इस इनके मैं अब आपको बीज सीड भी दिखा देती हूँ कि इनके कैसे सीड हैं। ये सीड dianthus के सीड हैं, ये मैंने अपने गार्डन से ही कलेक्ट किए थे। अगर आप के पास नहीं है, अवेलेबल नहीं है, तो आप किसी अच्छे गार्डन शॉप से भी ले सकते हैं, एग्रीकल्चर शॉप से। अगर आपके पास नहीं है, किसी गांव या दूर दराज में रहते हैं, तो आप ऑनलाइन की व्यवस्था बहुत अच्छी है, वहाँ पे भी आप मंगवा सकते हैं। इस तरह का आप बेड बना लें या फिर आप पोट भर लें, तो आप लाइनों में भी ऐसे करके बना सकते हैं या फिर वैसे स्प्रिंकल करके भी आप बना सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। और एक आपने ये रखना है कि मौसम अभी गर्म है तो आपने इनको वाटरिंग स्प्रे की सहायता से करनी है जब तक ये सीड हमारे ग्रो नहीं हो जाते। जब ये छोटे-छोटे निकल जाएंगे प्लांट तब तक हमने सीड स्प्रे से वाटरिंग करनी है। और ये छोटी-छोटी बातें होती हैं ध्यान में रखने के लिए, तो ताकि हमारे जो सीड है वो अच्छी तरह से जर्मिनेट हो जाए। तो अब हम इनको लगाते हैं। हमेशा आप जब भी ऐसे बारीक सीड हों उनमें या तो आप कोकोपीट या वुड डस्ट जो जो भी आपके पास विकल्प हो वो आप इसमें मिक्स कर लें, ऐसे करके मिक्स कर लें ताकि जो हमारा सीड है एक तरफ ना गिरे। अगर आप ऐसे करके स्प्रिंकल करते हैं तो सॉइल के साथ आप देखेंगे कि वो हमारी सारे बेड पर अच्छी तरह से बिछ गया है और पोट में भी आप इसी तरह से स्प्रिंकल कर लें।
स्प्रिंकल करने के बाद आप सीड को बिल्कुल अच्छी तरह से ढक दें और ताकि वाटरिंग करते हुए हमारे जो सीड हैं वो हिले नहीं। अगर हमारा सीड किसी भी कारण से हिल जाता है तो आप ये सोच लो कि वो जर्मिनेशन नहीं होगी। ये जर्मिनेशन ना होने का सबसे बड़ा एक ये भी कारण है कि हमारे जो सीड हिल जाते हैं तो वो जर्मिनेट नहीं होते। एक वाटरिंग आप अगर छोटे पोट में लगाते हैं तो आप ऐसे प्लेट में पानी भर लें और उसको आप ऐसे रखोगे तो ये जो सॉइल है हमारी नीचे से पानी अपने आप ऊपर खींच लेगी और हमारे जो सीड को है वो वाटरिंग मिलेगी। वाटरिंग आप हमेशा स्प्रे से दें या पहले वाटर कर लें या सेल्फ वाटरिंग से करें आप सीड की। और जब हमारा सीड ग्रो हो जाता है फिर आप किसी तरह से भी स्प्रे कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसको क्या फीड देंगे वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी टाइम टू टाइम। आज मैं आज dianthus को ग्रो किए हुए, सीड को ग्रो किए हुए हमारे लगभग सेवन डेज़ हो चुके हैं। तो उसके लिए मैं आपको दिखाती हूँ कि उनकी ग्रोथ होनी शुरू हो गई है। अगर आपके सीड बहुत अच्छी कंपनी के हैं या अच्छा आपके पास सीड है तो वो बहुत जल्दी जर्मिनेशन करना शुरू कर देगा, क्योंकि अभी मौसम ऐसा है कि रातों को तो सर्दी पड़ती है बट दिन में गर्मी है, हमारे सीड को गर्मी चाहिए। तो आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पे मेरे यहाँ बहुत अच्छी सीडलिंग शुरू हो चुकी है और अब ये जब तक तकरीबन पाँच छः इंच के हो जाएंगे तब मैं इनकी रिपोर्टिंग कर दूंगी, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि इन्होंने कैसी ग्रोथ की है। और उस टाइम मैं आपको सॉयल और वाटरिंग के बारे में बताऊंगी कि हमें कैसी सॉयल चाहिए इनके लिए और कैसा वाटर चाहिए और कैसी इनके लिए धूप और गर्मी चाहिए। फ्रेंड्स, ये आप देख रहे हैं कि सीड ने बहुत अच्छी ग्रोथ की है। तो अब हम इसकी रिपोर्टिंग करेंगे और अलग-अलग पोट में लगा देंगे। और मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा मतलब सीड ने ग्रोथ की है जो मेरे पिछले साल के सीड थे। और उससे पहले मैं अब आपको बता दूं कि मैं अब कौन सी सॉइल यूज़ करूंगी ताकि आप भी उसको लगा लें। इसको, इसकी ग्रोथ हुए को बीस बाईस दिन हो गए हैं, तो आप देख रहे हैं कि बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है। इसमें सॉइल मैं यूज़ करूँगी। जब हम इन प्लांट्स की सर्दी विंटर के प्लांट्स की हम रिपोर्टिंग करते हैं कि तो उसके लिए आप हमेशा सॉइल जो है बहुत अच्छी सॉइल है। अच्छी का मतलब ये है कि बहुत ही रिच सॉइल जिसमें fertiliser, ऑर्गेनिक fertiliser बहुत ज़्यादा मात्रा में हो। हमने थर्टी परसेंट के करीब गार्डन सॉइल ली है। ये वर्मी कंपोस्ट, एगशेल के टुकड़े भी आप बीच में डाल दें और काउ डंक जो बिल्कुल डीकम्पोस्ट हो चुका है वो काउ डंक आप ट्वेंटी फाइव परसेंट के करीब डालें। और मस्टर्ड केक मस्टर्ड केक के आप टुकड़े भी इसमें सॉइल में डाल सकते हैं, ये अपने आप ही मिक्स हो जाएंगे। अगर आप टुकड़े नहीं करना चाहते तो आप इसमें पाउडर भी बना के डाल सकते हैं। आप मस्टर्ड केक का यूज़ सर्दी के प्लांट्स में ज़रूर करें, मैं अपनी हर video में बताती हूँ। और ये मेरे पास वुड डस्ट है और ये कच्चा कोयला जो कि हमारे कार्बन के स्रोत हैं और इनमें एन पी के की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। ये कैल्शियम की मात्रा, एग शेल में कैल्शियम की होती है। फर्स्ट नंबर पे जब ये सीड ख़त्म हो जाते हैं हमारे, जैसे ये प्लांट अब हमारा ख़त्म हो चुका है तो इसको आप कट कर दें। कट करने का मतलब ये है कि ये प्लांट्स की सारी एनर्जी प्लांट इनको भी देता है, तो ये सीड बनाना शुरू कर देंगे। पर हम सीड लास्ट के टाइम में लेंगे, तो इससे पहले हम इन सब की कटिंग कर देंगे। जो भी हमारे आप इनकी टाइम टू टाइम कटिंग करते रहें ताकि हमें और भी ज़्यादा flowering मिलती रहे। जैसे यहाँ पे बर्ड्स काफ़ी हो गए हैं तो उनको ये सारा भोजन वह प्लांट इन बर्ड्स को देना शुरू कर देता है। और एक मैं यहाँ बताऊंगी कि जो सर्दी के हमारे विंटर के प्लांट्स होते हैं वो हमेशा हाई फीडर प्लांट्स होते हैं। उनके लिए आप जब भी वाटरिंग करें तो सादे पानी के साथ वाटरिंग मत करें। उनको जब भी देते मस्टर्ड केक के साथ साथ आप बनाना पील और हमारी जो वेस्ट चाय की पत्ती होती है उसको भी आप इन फ्लावर्स वाले प्लांट्स में यूज़ कर सकते हैं। एक मैंने यहाँ पोटाश की जगह मैंने पटैटो पटैटो का पानी लिया है, उसको मैंने सभी को मिक्स कर लिया। मैंने इसमें मस्टर्ड केक का पानी और बनाना पील का पानी और पटैटो तीनों का पानी मिक्स करके मैं तकरीबन ढाई सौ ग्राम, ढाई सौ एम एल में इस पानी को मिक्स कर लूँगी और मैं सभी अपने प्लांट्स को इसको अप्लाई कर दूँगी। ये हमारा बहुत अच्छा एक fertiliser बनेगा जो हमारे ये सर्दी के प्लांट्स को बहुत ज़्यादा ज़रूरी। इन फ्लावर वाले प्लांट्स को सात आठ घंटे की धूप दें, यानी उसको धूप वाली साइड पे रखें अपने पोट्स को। तो हैंगिंग प्लांटर में भी लगा दिया था dianthus के फ्लावर पोट को, ये प्लांट अगर आप अपने सभी dianthus के फ्लावर्स को दें पोट में तो आप देखेंगे कि बहुत अच्छी flowering मार्च अप्रैल तक भी इनमें flowering होती रहेगी। उसके बाद हम इसके सीड कलेक्ट करेंगे ताकि हमें अगले साल के लिए सीड इकट्ठे हो जाएं।